लगता है साल 2020 दुनिया के लिए झटके पर झटके लेकर आया है। हाल ही में बॉलीवुड ने अपने दो लीजेंडरी कलाकार इरफान खान और ऋषि कपूर को खोया था और अब बॉलीवुड को एक और बड़ा झटका लगा है। बॉलीवुड से एक बेहद दुखद खबर सामने आ रही है। संगीत निर्देशकों की जोड़ी के तौर पर मशहूर साजिद वाजिद में से वाजिद की कोरोना के चलते मौत हो गई है। बॉलीवुड के मशहूर संगीतकार और कंपोजर वाजिद खान का रविवार रात निधन हो गया है, जिसकी वजह से पूरे बॉलीवुड में शोक की लहर गूंज रही है। आपको बता दें, बॉलीवुड और फिल्म इंडस्ट्री में साजिद वाजिद की जोड़ी काफ़ी ज़्यादा मशहूर थी, लेकिन अब उस जोड़ी में से एक वाजिद खान इस दुनिया में नहीं रहे। बड़ी बड़ी हस्तियों से लेकर उनके समर्थन तक बड़ी बड़ी हस्तियों से लेकर उनके समर्थक तक सभी शोक जाहिर कर रहे हैं। वाजिद खान को किडनी की बीमारी थी। जब उनकी हालत बिगड़ी तब उन्हें मुंबई के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था। कुछ महीने पहले ही उनकी किडनी ट्रांसप्लांट की गई थी। उसके बाद भी उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। वहीं कुछ दिन पहले उनका कोरोना का टेस्ट भी करवाया गया था, जिसमें वो कोरोना संक्रमित पाए गए थे। आपको बता दें, वाजिद खान मात्र बयालीस साल के थे। रविवार शाम उनकी हालत बिगड़ने की वजह से उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया था, लेकिन तमाम कोशिशों की वजह से डॉक्टर उन्हें बचा नहीं पाए। वाजिद खान की मौत पर पूरा बॉलीवुड गहरे सदमे में है और कई बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। संगीत निर्देशक सलीम मर्चेंट ने कहा कि साजिद वाजिद की मशहूर संगीतकार जोड़ी के मेरे भाई वाजिद की मौत ने मुझे बेहद आघात पहुंचाया है। वाजिद, सुरक्षित यात्रा करना, तुम बहुत जल्दी चले गए। हमारी संगीत बिरादरी के लिए ये बहुत बड़ा नुकसान है। मैं चकित हूँ और बिल्कुल टूट गया हूँ। वहीं अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा ने कहा कि भयानक खबर है। एक जो चीज़ हमें हमेशा याद रहेगी वो है वाजिद भाई की मुस्कान। हमेशा मुस्कुराते रहते थे, बहुत जल्दी चले गए। उनके परिवार और शोक में शामिल उनके लोगों को मेरी संवेदनाएं। अलविदा मेरे दोस्त, तुम हमेशा मेरे जहन और प्रार्थनाओं में बने रहोगे। वहीं विशाल ददलानी ने कहा कि दिल को तोड़ देने वाली खबर, साजिद और वाजिद मेरे गहरे और सच्चे मित्रों में थे। वो एक ऐसे शख्स थे जो आधी रात में केवल मिलने और बात करने के मकसद से स्टूडियो में आ जाया करते थे। इस बात पर भरोसा नहीं हो रहा कि वाजिद से अब कभी बात नहीं हो पाएगी। फिल्म प्यार किया तो डरना से साजिद वाजिद की जोड़ी ने बॉलीवुड में एंट्री की थी और इस जोड़ी ने फिल्म इंडस्ट्री को कई सारी यादगार नगमे दिए हैं, लेकिन अब इस जोड़ी में से एक वाजिद हमेशा के लिए अपनी जोड़ी को अधूरा छोड़कर चले गए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.